बच्चों ये आपके हिंदी की क्लास्वग बुक का पेज नंबर 19 है जिसमें हम लिखना सिखेंगे स्वर ए से एम्बूलेंस तो चलिए पहले हम ट्रेसिंग करेंगे फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन करेंगे सेकेंड ब्लू लाइन से थर्ड ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन करेंगे फिर यहां से थोड़ी स्पेस छोड़के फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन करेंगे और फिर्स्ट ब्लू लाइन पर करेंगे शीरो रेखा और उपर हम यह मात्रा कैसे करेंगे यहां से हम स्टाट करेंगे चोटा सा सरकल करेंगे रेड लाइन को टच करके स्लैंट करेंगे और यह स्टेंडिंग लाइन को टच करेंगे स्वर ए आना काहिए सेर्ड ब्लू लाइन से सेकेंड शेर्टल् लाइन से थाल लू लाइन तक स्लैंट लाइन करें गै। फिर थोरी से स्पेस चोड़ेंगे थाल нос से सेंट लू लाइन तक स् railwayन करेंगे और्चोटी सीं लाइन करेंगे फिर्स ब्लू लाइन पर करेंगे शीरो रेखा फिर हम यहां से छोटा सा सरकल बनाएंगे फिर्स रेड लाइन को टच करके स्लैंट करेंगे और यह स्टेंडिंग लाइन को टच करेंगे स्वर ए फ्रस्ट ग्ルली लैन से श्रेटिंग लेंगे, फ्र fatty bली लैन से स्टेंडिंगось करें ग्रीज्टकito करेंगे फिर फ्र्स छोड़ेंगे यहां से और फ्र ऋलाइन से श्रेटिंग करेंगे, प्र फ्र इस की कटेंगे झाल ही ब्रीज से इस कशकर ऩन लाइन करके और यह स्टेंडिंग लाइन को टच करेंगे स्वर एफ फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन तक स्टेंडिंग लाइन करेंगे सेकेंड ब्लू लाइन से थोर्ड ब्लू लाइन तक स्लैंटिंग लाइन करेंगे फिर यहां से थोड़ी सी स्पेस छोड़के फर्स रेड लाइन को टच करके स्लांटिंग लाइन करेंगे और स्टेंडिंग लाइन को टच कर देंगे स्वर ए फिर से लिखेंगे फर्स ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन तक स्लांटिंग लाइन करेंगे फिर यहां से थोड़ी सी स्पेस छोड़ेंगे और first blue line से second blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slanting line करेंगे और first blue line पर करेंगे शीरो रेखा और फिर यहां से छोटा सा circle करेंगे first red line को touch करके slant line करेंगे और ये standing line को touch कर देंगे स्वर आ first blue line से second blue line तक standing line करेंगे second blue line से third blue line तक slanting line करेंगे फिर यहां से थोड़ी सी space छोड़ेंगे first blue line से second blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slanting line करेंगे और first blue line पर करेंगे शीरो रेखा और फिर यहां से छोटा सा circle बनाएंगे 1st red line को touch करेंगे और slant line करके ये standing line को touch कर देंगे स्वर ए 1st blue line से 2nd blue line तक standing line करेंगे 2nd blue line से 3rd blue line तक slanting line करेंगे फिर थोड़ी सी space छोड़ेंगे 1st blue line से 2nd blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slanting line करेंगे और फिर यहां पर 1st blue line पर करेंगे शीडो रिखा फिर यहां से छोटा ससर कल बनाएंगे फर्स्ट रेड लाइन को टच करके स्लैंटिंग लाइन करेंगे और यह स्टेंडिंग लाइन को टच कर देंगे स्वर ए फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन तक standing line करेंगे second blue line से third blue line तक slanting line करेंगे फिर यहां से थोड़ी सी space छोड़ेंगे first blue line से second blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slanting line करेंगे first blue line पर करेंगे शीरो रेखा और फिर यहां से छोटा सा circle करेंगे first red line को touch करेंगे और slanting line करके यह standing line को touch कर देंगे स्वर एर फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकंड ब्लू लाइन तक स्टैंडिंग लाइन करेंगे सेकंड ब्लू लाइन से थोर्ड ब्लू लाइन तक स्लैंटिंग लाइन करेंगे फिर छोटी सी स्पेस चोड़ेंगे first blue line से second blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slant line करेंगे और first blue line पर करेंगे शीरो रेखा फिर यहां से छोटा सा circle बनाएंगे first red line को touch करेंगे और slanting line करके यह standing line को touch कर देंगे first blue line से second blue line तक standing line करेंगे second blue line से third blue line तक slanting line करेंगे फिर यहां से थोड़ी सी space चोड़ेंगे first blue line से second blue line तक standing line करेंगे और छोटी सी slanting line करेंगे और first blue line पर करेंगे शीरो रेखा फिर यहां से छोटा सा circle करेंगे फर्स्ट रेड लैंग को टच करेंगे स्लांटिंग लैंग करके ये स्टेंडिंग लैंग को टच कर देंगे स्वर ए देखिए बच्चों इस तरह से आपको स्वर ए लिखना फिनिश करना है और उसके बाद या किसका चितर है एनक तो हम यहाँ पर लिखेंगे स्वर ए ऐसे एनक और अब हम एनक के चितर को ट्रेस करेंगे देखिए बच्चों इस तरह से आपको ट्रेसिंग फिनिश करना है और अब इसमें अच्छी तरह से रंग भना है देखिए बच्चों इस तरह से ऐसे एनक की चित्रा में रंग भरने के बाद आपका पूरा पेज इस तरह से फिनिश होता है